हेलो माय लवली फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, मैं आ गई हूँ अपने गांव पापा के घर और यहाँ पे देखिए घर आते ही मुझे दिखा यहाँ पे मेरे भाई सब पोखरी में मछली पकड़ रहे हैं जाली की हेल्प से। तो आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो फुल वॉच करिएगा, इसकी बिल्कुल भी नहीं करिएगा। तो इस वीडियो में आप देखेंगे गाँव में लोग कैसे मछली को पकड़ते हैं पोखरे से और फिर इसकी कटिंग कैसे करते हैं। तो गाँव में पर्सनल पोखरा होता है जिससे मतलब उसमें मछलियाँ पाली जाती हैं, मतलब हर कोई नहीं पालता है, लेकिन जिनके घर थोड़ा सा जगह होता है या फिर ज़मीन होता है वो लोग गांव में मछलियों को पोखरे में मतलब पोखरा खनवा करके फिर पानी भर करके उसमें मछली पालते हैं। तो यहाँ पे जब भी मछली खाने का मन करता है इस तरीके से मेरे भाई और उनके दोस्त मछली मतलब जाली से मछली को छान लेते हैं और इस तरीके से देखिए बाल्टी में निकाल लेते हैं। जो छोटी मछलियाँ होती हैं उनको तालाब में फेंक दिया जाता है जिससे कि वो मछलियाँ फिर से बड़ी हो जाएँ। तो इस पोखरे में ना रोहू मछली हैं और एक दो मछलियाँ बाहर से आ जाती हैं। जब भी बारिश का मौसम होता है तो बाहर से पानी के रास्ते मतलब चारों तरफ पानी पानी भर जाता है ना, तो उधर से बाहर से मछलियाँ आ जाती हैं। तो कोई कोई इसमें अलग वैरायटी की भी मछलियाँ
लेकिन इस पोखरे में ना रोहू मछली के बच्चे पड़े हुए हैं। तो यहाँ पे देखिए बड़ी बड़ी मछलियाँ हो गई हैं।
तो यहाँ पे मेरे भाई और उनके दोस्त मछलियों को छान लिए हैं, लगभग ये दस किलो मछलियाँ हैं। तो अब इसकी होगी कटिंग। तो यहाँ पे देखिए मेरी मम्मी किस तरीके से मछलियों को साफ़ कर रही हैं। पहले मतलब उसके ऊपर जो सल्क होता है ना उसको इस तरीके से बैठी बोटी या हंसुआ से पहले हटा दिया जाता है, साफ़ किया जाता है। अगर साफ़ करते समय मछलियाँ स्लिप करें तो उसके लिए देखिए राख का यूज होता है, मतलब राख में लपेट करके उसके सल्क को साफ़ किया जाता है जिससे कि स्लिप ना हो, अच्छे से इसका सल्क साफ़ हो जाए। जो इसमें थोड़ी सी छोटी मछलियाँ हैं उसको इस तरीके से साबुत ही रखा जाएगा, साफ़ करके इसके अंदर की गंदगी, और बाकी मछलियों को दो या तीन पीस में काट दिया जाता है। तो इस तरीके से देखिए मेरी मम्मी ने मछलियों को काट दिया है। अब मैं क्या कर रही हूँ, आपको दूसरा तरीका बताती हूँ इसे साफ़ करने का। अगर आप शहर में रहते हैं तो आपको तो राख मिलेगा नहीं, क्योंकि राख तो गांव में ही मिलता है। तो उसके लिए देखिए इस तरीके से आप मछलियों को साफ़ कर सकते हैं। इस तरीके से नाइफ़ के हेल्प से उसके ऊपर के सल्क को ऐसे छुड़ा लीजिए जिससे कि मछलियाँ एकदम से क्लीन हो जाएंगी। ये देखिए चारों तरफ से घुमा करके। तो यहाँ पे देखिए इस मछली को मेरे भाई के दोस्त ने साफ़ करके मम्मी को दे दिया है। अब मम्मी क्या कर रही हैं, उसके पंख को पहले काट ले रही हैं।
तो मम्मी क्या कर रही हैं, राख का हेल्प ले ले रही हैं जिससे कि मछली का जो पंख है अच्छे से पकड़ा जाए, स्लिप ना हो। तो अगर आप शहरों में रहते हो और इस तरीके से राख आपको नहीं मिलता है या फिर आपको अजीब लगता हो राख से साफ़ करने में, तब क्या करिए, इसके पंख को ना सीजर से कट कर लीजिए, मतलब कैंची से कट कर सकते हैं, बड़े ही आराम से ये कट हो जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए मम्मी क्या कर रही हैं, ये बड़ी वाली मछली है तो इसको तीन भाग में कट कर ले रही हैं और इसके पेट के अंदर की जो गंदगी है देखिए इस तरीके से निकाल ले रही हैं। तो गाँव में ना मछलियों को इसी तरीके से साफ़ करके और कटिंग किया जाता है, मतलब राख से अच्छे से मछलियों को साफ़ कर लिया जाता है उसका सल्क। फिर इसे इस तरीके से दो भाग में या तीन भाग में जितनी साइज़ की मछलियाँ रहती हैं कट करके उसको इस तरीके से उसके अंदर पेट के अंदर की गंदगी को साफ़ किया जाता है। फिर इसका हेड के पास जो गंदगी होता है उसका कंचट वगैरह जो होता है इस तरीके से हटा करके इसे भी साफ़ किया जाता है। देखिए
तो इसी तरीके से मम्मी और मम्मी के दोस्त और मेरे भाई के दोस्त मतलब कई लोग मिल करके ज़्यादा मछलियाँ हैं ना तो इसको साफ़ करते हैं और इसको कट करते हैं। तो सारे लोग मिल करके इसे साफ़ करके कट कर लेंगे। अब मुझे बहुत मज़ा आ रहा था ये सब देख करके, तो मैं भी चली गई इसको साफ़ करने का तरीका सीखने। तो यहाँ पे मेरे भाई के दोस्त जो हैं वो साफ़ कर रहे थे और फिर मेरा भाई भी आ गया, तो बोल रहा है दीदी लाओ मैं भी साफ़ करता हूँ। तो फिर क्या था, मैं और मेरे भाई दोनों मिल करके मछलियों को साफ़ करने बैठ गए।
तो हमने ना राख का यूज नहीं किया, बिना राख का ही मैंने एक नाइफ़ ले लिया था, उसी से मैं उसके सल्क के ऊपर खुरचते गई और मछलियों का सल्क बड़े ही आराम से निकल जा रहा था। भाई ने हंसुआ लिया था, मतलब गांव में इस तरीके का जो यंत्र होता है उसे हंसुआ बोलते हैं। इससे घास और मतलब गाय का चारा काटा जाता है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैंने चाकू के हेल्प से मतलब नाइफ से देखिए मछलियों को कितने बढ़िया से साफ़ कर दिया, बड़ा ही अच्छा लग रहा था। मतलब कुछ काम कर दीजिए ना और अच्छे से हो जाए तो एक अलग ही खुशी मिलती है। तो वही आज मेरे साथ हो रहा था। मैंने बिना राख का यूज किए या फिर बिना किसी के हेल्प लिए मछलियों को बहुत ही अच्छे से साफ़ कर दिया, एकदम क्लीन कर दिया। और फिर मैंने मछली को मम्मी को दे दिया।
अब मम्मी
मम्मी क्या कर रही हैं, थोड़ा सा हाथ पे राख लगा रही हैं, फिर इसको इस तरीके से मतलब उसके पंख को पकड़ रही हैं, फिर बोटी बैठी हंसुआ जो भी आप अपनी भाषा में बोलते हो उसी से मम्मी देखिए इसके पंख को कट कर दे रही हैं। तो अभी मेरे पास नाइफ़ या फिर सीजर्स नहीं थे तो इसलिए मैंने मम्मी को दे दिया। अगर मैं कोलकाता जाऊंगी, अगर आपको मछली साफ़ करने का तरीका जानना हो मुझसे तो कमेंट करिएगा, मैं आपको एकदम इजी तरीका बताऊंगी कि अगर आपके पास राख नहीं है, शहर में रहते हैं तो मछलियों को कैसे साफ़ करेंगे, क्योंकि मैं बहुत ही अच्छे से आज मछली साफ़ करने का तरीका सीख गई हूँ।
तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मम्मी और मम्मी के दोस्त मिल करके देखिए मछलियों को इस तरीके से साफ़ करके कट कर ले रही हैं। तो जो थोड़ी सी छोटी साइज़ की मछलियां हैं उसको ऊपर से साफ़ करके और उसके पेट के अंदर की गंदगी निकाल करके ऐसे ही साबुत रहने दे रही हैं। और जो थोड़ी सी बड़ी साइज़ की मछलियां हैं
उसे दो से तीन टुकड़ों में कट कर दिया जाता है।
तो यहाँ पे ये लोग आधे से ज़्यादा मछलियाँ साफ़ कर चुके हैं। अब पूरी मछलियाँ जब साफ़ हो जाएगी तो इसे अच्छे से पानी से धोया जाएगा,
फिर इसे मैरिनेट करके इसको फ्राई किया जाएगा, फिर इसकी करी बनाई जाएगी। तो मैं पूरी वीडियो नहीं बना पाई क्योंकि अंधेरा हो चुका था।
अभी आप जो ये वीडियो देख रहे हैं ये अंधेरा होने के पहले का वीडियो है। तो आई होप आपको मछली साफ़ करने का गांव का ये स्टाइल बहुत पसंद आया होगा। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। फिर मिलते हैं ऐसी एक बहुत ही अमेजिंग इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.